वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता डॉट कॉम बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन नमस्कार स्वागत आपका जनसत्ता में और मैं हूँ कुमार संभव जैन कोरोना वाइरस के चलते पूरे देश में लॉकडाउन के हालात है ऐसे में किन सरकार ने उद्ध्योगों को रहा देने की योजना पर काम शुरू कर दिया है कोरोना वाइरस संकट पर भारतिय अर्थव्यवस्ता से जुले मुद्दो को लेकर वित्मंत्री सीता रमण ने आज प्रेस कांफरेंस की इस दौरान उन्होंने कहा कि आर्थिक पैकेज पर वित्मंत्राले काम कर रहा है और इसका जल्द ही ऐलान कर दिया जाएगा तो आईए जानते हैं वित्मंत्री की प्रेस कॉंफरेंस की बड़ी बाते और समझते हैं एक क्या कुछ है हमारे आपके काम का वित्मंत्री निर्मला सीता रमन ने वित्वर्स 2018-19 के लिए आयकर रेटन भरने की आखरी तारीक बढ़ा कर 30 जून 2020 कर दी है अभी ये समय सीमा 31 मार्ज 2020 थी इस वित्वर्स में आयटी आर पर लेट पेमिंट्स के लिए ब्यास दर को 12% से घटा कर 9% कर दिया गया है अलाकि TDS deposit के लिए deadline नहीं बढ़ाई गई है लेकिन 30 जून 2020 तक देर से भरे गए TDS के लिए ब्यास दर को घटा कर 9% कर दिया गया है अभी ये दर 18% दी है निर्मला सीता रमन ने कहा कि कोरोना वाइरस के चलते अभी financial emergency लगाने का प्लान नहीं है जैसा कि कुछ रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है वित्मंत्री ने पैनादार linking deadline को भी 31 मार्स से बढ़ा कर 30 जून 2020 कर दिया है विवाद से विश्वास स्कीम को भी 30 जून 2020 तक बढ़ा दिया गया है इस नई deadline तक योजना केता है 10 वीज़दी का अत्रिक चार्ज भी नहीं देना होगा इसमें पहले 31 मार्स 2020 तक ही छूट दी गई विदमंद्री ने कहा कि मार्च अप्रेल और माई के लिए जी़दी रिटन भरने की समय सीमा को भी बढ़ा कर 30 जून 2020 कर दिया गया है पांच करोड रुपे से कम सालाना टर्न ओवर वाली कंपनियों को लेट जी़दी रिटन भरने पर कोई ब्याज लेट फीज या पेनल्टी नहीं देनी होगी इससे ज़्यादा टर्नोवर वाली कंपनियों पर पहले 15 दिन तक कोई लेट फीस या पेनल्टी नहीं लगेगी लेकिन 15 दिन के बाद ब्याज पेनल्टी या लेट फीस नो फीस दी की दर से देनी हो खबरों के मताबिक कोरोनवाइरस फैलने से पहले ही देश की अर्थविवस्ता सुस्ती में जा चुकी थी लेकिन कोरोनवाइरस फैलने से हालात और बिगरने की अशंका है इसके अलावा कई राज्जियों में कर्फियों और करीब करीब पूरे देश में लॉकडाउन जैसे हालात ने ओध्यों की गती विदियों को ठप कर दिया है देश में करोना वाइरस के बढ़ते खत्रे के विश पीम मोदी आज रात एक बार फिर आठ वजे देश को संबोधित करेंगे उन्होंने ट्विट करके ये जानकारी दी बता दे इससे पहले भी पीम ने जनता कर्फियों का आवान किया था ऐसे में आज एक बार फिर सबकी नजरे उनके भाशाल पर टिक गई है आपको बता दे कि देश में कोरोना के मामले बढ़कर अब तक 492 हो गए हैं अब तक 9 लोग अपनी जान गवा चुके हैं देश के 560 जिलों में लॉकडाउन घोशित किया जा चुका है जोकि पंजाब, चंडीगर, महराष्ट और पुडुचेरी में कर्फ्यू लगा दिया गया है राजानी दिल्ली में भी लॉकडाउन और धारा एक तो 44 लगी हुई है सरकार लोगों से घरों में रहने और बाहर नहीं निकलने की अपील कर रही है तो ये थी वित्यमंत्री निर्मला सीता रमण की प्रेस कॉन्फरेंस से जुड़ी पूरी रिपोर्ट आपको क्या लगता है मोधी सरकार के इन फैसलों से अर्ध जगात और आम लोगों को रहत मिलेगी या नहीं अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में बताएं देश के हाला से जुड़ी और भी खबरों से रूबरू होना चाहते हैं तो बने रही है जन सप्ता के साथ दन्यवाद